दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और बात करते हैं फिर से एक बार कल के मेन इवेंट के बारे में। Obviously we have a new champ. Still मैं अभी भी उस जो कल की जो फाइट की जो एनर्जी थी पूरे इवेंट की, उससे मैं अभी भी you know still buzzing और कर रहा हूँ कोशिश ये समझने की हुआ क्या कल पूरे इवेंट में। ऑब्वियसली जो फाइट स्टार्ट हुई थी राउंड वन के एंड में आते आते I felt कि फाइट वहाँ पर रुक सकती थी। अगर राउंड वन थोड़ा और लंबा होता तो ऑब्वियसली ALEX Pereira वहीं पे टीके हो जाते। राउंड वन के एंड में जो दो पंच कॉम्बिनेशन जो फेंके गए, बिल्कुल हिल चुके थे Pereira, लेकिन कुडोस टू हिम, उससे वो बाहर उभरते हैं, राउंड टू जीतते हैं। और किसी पल में ऐसा लगा नहीं कि ये फाइट बहुत ज़्यादा एक तरफा हो गई है। हाँ, ये फाइट ISRAEL जीत रहे थे राउंड टू को छोड़ के, राउंड थ्री, राउंड फोर, और रेसलिंग यूज़ हुई जो कि मेरे हिसाब से इंटेंशनल नहीं था, बट जिस तरीके से वो ट्रिप हुए और गिरे, ISRAEL थॉट कि ये मेरे लिए अच्छा जगह है, अच्छा टाइम है कि मैं ये राउंड अपनी जेब में डाल लूँ, और उन्होंने ऐसा किया। और फाइट बहुत सही चल रही थी मेरे हिसाब से, just like maybe I would say <laughs> Usman versus Edwards, round by round वो जीत रहे थे, ओवरऑल ही वाज कंफर्टेबल। और फिर राउंड फाइव में जाने के बाद जो लेग किक एक फेंकी ISRAEL ने, I think वो था एक स्टार्टिंग पॉइंट। हर्ट हुए, पीछे गिरे, और फिर वहाँ पे जब you know लगा कि शायद कि थोड़ा सा मूवमेंट थोड़े स्लो हो गए हैं ISRAEL के, उसको भांप लिया। और मे बी शायद इसलिए because ये लास्ट राउंड था, जो एनर्जी थी वो जो जिसको शायद वो बचा रहे थे इस लास्ट फाइट तक, लास्ट राउंड तक, वो उन्होंने अनलीश कर दी एंड फाइट वहीं पे रुक गई ऑन द फीट. और ये था वो फोटो जब फाइट रुकी गई, पास आ रहे थे। और कंट्रोवर्सी मैं नहीं कहूँगा, बट कुछ लोग कह रहे हैं कि ये जो सीक्वेंस था जो फाइट रुकी गई, मे बी शायद अर्ली स्टॉपेज था। और इस बात को खुद एड्रेस किया चैंप ने भी और फॉर्मर चैंप ने, ISRAEL ने भी, कि ही वाज फाइन और जो उनकी टीम है वो भी kind of you know kind of okay with the stoppage, तो no controversy at all. But maybe शायद अगर हम एज ए फ़ैन के देखें एंगल से देखें, इतना बड़ा इवेंट था तो क्यों ना कुछ पल और दिया जाता अगर चैंप को या फॉर्मर चैंप को, तो मे बी शायद कोई डाउट नहीं रहता। बट फिर भी I think जो जो बॉडी लैंग्वेज थी ISRAEL के कि शायद कि he is almost done, not completely done but almost done, और इसीलिए लोग कह रहे हैं कि शायद कि कुछ पल और टाइम देना चाहिए था रेफरी को। नाउ बहुत सारी इसमें इस फाइट में बहुत सारी लर्निंग्स हैं फॉर श्योर। पहली बात तो ये, जिस हिसाब से ISRAEL बार बार केज के से बिल्कुल सट के खेल रहे थे, वो मुझे समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों। हालांकि ये बात किसी ने पिक नहीं की in commentary, but अगर it's it's a common sense, आप जब बीच में खड़े हो केज के, आपके पास आठ जगह हैं यू नो जाने की, ऑप्शंस हैं घूमने फिरने के, बट जब आप केज में बिल्कुल सट गए हो, बैक आपकी वहाँ पीछे है, तो आपके पास सिर्फ दो रास्ते हैं, लेफ्ट और राइट, सामने आपके अपोनेंट है। तो बार बार वहाँ पे ISRAEL जा रहे थे और मैं घर पे बैठा मैं ये चिल्ला रहा था कि ये वाई बार बार ही क्यों जा रहा है केज के साथ, क्यों क्यों? और maybe because he was comfortable, maybe शायद यू नो जो करते हैं कई बार वो हर फाइट में करते हैं ऐसे ISRAEL कि जाते हैं केज के पास और बचते हैं उन पंचेस से, just like Muhammad Ali kind of you know style. But इस फाइट में वो नहीं करना था मेरे हिसाब से। और जो सेकंड चीज़ जो कि शायद एक बड़ा फैक्टर एज पर ISRAEL कि जो लेग किक्स लैंड हुई, I am not sure कि वो वो वही लेग किक है जिसकी वजह से ये हुआ स्टार्ट सीक्वेंस फिफ्थ राउंड में, बट एक लेग किक ऐसी थी जो कि शायद कि हर्ट हुए ISRAEL और उसकी वजह से जो उनके मूवमेंट्स हैं वो स्लो हो गए थे और कम हो गए थे। और ये वही काफ किक है जो कि मशहूर है लोगों की आग पैर को बिल्कुल ख़त्म करने की, यानी दो किक्स अगर लग, ढंग से लगे उस नर्व पे, जिसे बोलते हैं पेरिनियल लव नर्व, वहाँ पे अगर लग जाती है तो जो का कंट्रोल है उस पैर का वो ख़त्म हो जाता है। और हालांकि अगर देखा जाए ISRAEL ने एक तरीके से बता दिया कि क्या कारण था, क्या रीज़न था उनके यू नो ऑलमोस्ट हारने का। और जो रीमैच होगा, और हम विल टॉक कि रीमैच होगा या नहीं होगा, उसमें बहुत अब यूज़ करने वाले हैं ALEX PEREIRA ये सेम लेग किक। तो मेरे हिसाब से उन्हें नहीं बताना चाहिए था मीडिया में, बट एक बड़ा मोमेंट था, वो हार गए थे तो मे बी कुछ रीज़न उनको देना था कि मैं इसलिए हारा। ऑब्वियसली एक ये बहुत बड़ी लॉस है। I mean fighters like Usman, like Adesanya बहुत कम होते हैं यार। आई मीन ये एक बहुत बड़ी विन थी against potentially a future GOAT. और अभी भी उसमें चांस है ऑब्वियसली, जस्ट लाइक उस्मान, अभी भी कहानी ख़त्म नहीं हुई है, रीमैच होगा and you never know. But अगर वो थोड़े से और स्मार्टनेस दिखाते तो बोलते यू नो आज दिन मेरा नहीं था, आज दिन था Pereira का, दैट्स इट. बट क्योंकि उन्होंने बताया कि हाँ वो काफ की काम कर रही थी हंड्रेड एंड टेन परसेंट अगली फाइट में रीमैच में फिर से एक बार ALEX PEREIRA leg kicks use कर करेंगे। और वो ही नहीं बल्कि और अलग जो और फाइटर्स होंगे फ्यूचर अपोनेंट्स हैं ISRAEL के, वो भी ये यूज़ करेंगे। सो मे बी शायद ये मिसकैलकुलेशन जब उन्होंने बात बताई, बट फिर भी anyway I think overall ISRAEL जब हारे, जो उनका रिएक्शन था, I mean it was like okay ठीक है। और कॉनर इस तरीके से हारते थे पहले, जब कॉनर हारते थे, you know humble in victory and defeat, before Conor became you know villain Conor, उससे पहले की बात है। और कुछ वैसे ही बल्कि उससे बेहतर तरीके से हैंडल किया इस लॉस को ISRAEL ने। यू नो फैंस को थैंक यू कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए एंड लाइक कॉन्फिडेंट कि यू नो ठीक है, इससे हम सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे, all good things. So hundred ten percent. And just like Jan Blachowicz fight, जब वो हार गए थे इन लाइट हेवीवेट डिवीजन, बिल्कुल ये नहीं कि हाँ भाई आज हार को मान के आगे बढ़ रहे हैं और ये एक अच्छा साइन है कि एक रीमैच होगा जिसमें फिर से एक बार एक एक बहुत बड़ा रीमैच होगा। फ्रैंकली इस फाइट से भी शायद दस गुना बड़ा उसके लिए हाइप होगी और ज़्यादा नंबर्स आएंगे, नो डाउट अबाउट इट। अब जो एक बात और शायद कि जो ये लास्ट फाइट थी जो वो हार गए थे किक बॉक्सिंग वर्ल्ड में, वहाँ भी ऐसा ही हुआ था कि वो फाइट जीत रहे थे और लास्ट में आते आते वो फाइट वो हार गए। और मैं ये सोच रहा था शायद कि बिकॉज उनके माइंड में कि मैं ये फाइट जीत रहा हूँ तो बस ऑलमोस्ट डन, फाइट बस ख़त्म होने ही वाली है, कुछ पल और, कुछ मिनट और, तो शायद थोड़े से वो ढीले पड़ गए, जो गार्ड है वो थोड़ा डाउन कर लिया और वो उसको वो शायद जो था उनका अग्रेशन था, जो उनकी था उनका अलर्टनेस, उसको थोड़ा सा उन्होंने कम कर दिया। ऐसा ये एक ह्यूमन रिएक्शन है कि हाँ भाई हो गए हैं, चार राउंड हो गए हैं, जस्ट एक राउंड बाकी है, I am almost there, बस कुछ पल और और मैं again it's over. So I think वो एक मेरे हिसाब से एक मे बी फैक्टर था जो कि उन्होंने नहीं बताया, बट मुझे लगा ऐसा। बट एनीवे दोस्तों, this is a great win by Alex Pereira, he is a new champ. I mean हराना इस तरीके से Adesanya को एक बहुत बड़ी बात है और he is a very very big guy. अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं मेरे चैनल पे, Instagram पे, MMA NOW पॉड पे, तो वहाँ पे मैं लाइव डाला था स्टोरी कि कैसे साइज़ देखिए आप। मैंने वो डाली थी, मेरी फ़ोटो खींची मैंने और मैंने पोस्ट की मेरे उस पर स्टोरी पे। साइज़ एडवांटेज, जो पैर है, जो कि थाई की काफ मसल्स, बाइसेप्स, सब कुछ, हर आई मीन लगा नहीं कि वो <laughs> ये ये फाइट हो रही है सेम वेट कैटेगरी में। सो क्रेजी करते हैं वो, बहुत ही क्रेजी था उनका weight cut, almost missed, but you know he did it, he did it. And उनके जो कोच हैं obviously Glover Teixeira, and he will fight now again next month against Jiri Prochazka. I mean this is crazy man, I am still not believing कि जो हुआ, और क्राउड, पूरा माहौल, uh, पूरा कार्ड ही ऐसा था डेफिनेटली कि इस फाइट के आते आते इट वाज लाइक, और कितनी बार बिल्कुल ऐसे हल्के से निकले, जो वो हुक फेंकते हैं, लेफ्ट हुक फेंकते हैं Pereira, कितनी बार हल्के से बचे ISRAEL और निकल गए वहाँ से, कितनी बार, कम से कम पंद्रह बीस बार। और वो शायद I am not sure, but जो लगा मुझे वो लेग किक था, वो स्टार्ट ऑफ द सीक्वेंस जहाँ से वो हिल गए, गिरे और उनकी मूवमेंट से वो कम हो गए, और फिर you know the end, the end. Crazy दोस्तों, crazy. But I hope there will rematch. Dana White ने कहा it's very much possible, champ कह रहे हैं yes rematch, so most probably rematch होगा। नेक्स्ट कहाँ होगा, कब होगा, नॉट श्योर, ऑब्वियसली टाइम लगेगा उसमें, बट uh, और Like I said, it's not fight is not over till it's over. यानी कि उस्मान वर्सेस एडवर्ड्स सिमिलर कहानी, एक फाइट जो कि वो हार रहे थे और जीत गए, और दो चैंपियन, दो दोस्त उस्मान एंड Adesanya, आज they are not the champion but contender. दोस्तों anyway, great event, great main event, great fight. Congrats to Alex Pereira, congrats to his coaches, and we'll see a rematch for sure. Thanks so much. मिलते हैं next time. Take care. Bye bye.